Hi everyone, this is Knowledge Topper और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि social stratification क्या होता है। तो आइए चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
अच्छा जी, सबसे पहले ये है कि जी what is social stratification. Social stratification basically होती क्या है, तो इसकी डेफिनेशन लिखी है, system by which society categorizes people and ranks them in hierarchy. Society के अंदर डिफरेंट लोग जो है वो बेसिकली डिफरेंट कैटेगरी में जो है वो सोसाइटी जो है उनको uh, बांट देती है, उनको रैंक कर देती है। तो एक हायरार्की होती है, यानी ऑर्डर होता है। तो बेसिकली डिफरेंट लोगों को डिफरेंट uh, अपनी जो है वो कैटेगरी मिल जाती है, उनको सोसाइटी वाले जो है डिफरेंट कैटेगरी कैटेगरी में जो है वो शामिल कर देते हैं। उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर जी social stratification categorizes groups of people into a hierarchy on the basis of wealth, status और पावर। यानी कि हायरार्की में जो बेसिकली उनको अरेंज करते हैं लोगों को, वो बेसिकली बेस करती है वो कि आपके पास कितनी दौलत है, यानी आपके पास कितने वेल्थ है, स्टेटस पे आपकी जो है वो कि क्या आपका स्टेटस है और आपके पावर कितनी है, कि आपके पास कोई रिसोर्स है क्या है, एक्स वाई जी, आपके पास कितनी पावर है, आपके पास कितना वेल्थ है, आपका स्टेटस क्या है। तो जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि बंदे यहाँ पर हैं, हायरार्की बनी है, पहले एक बंदा खड़ा है, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, इस तरीके से हायरार्की बना दी जाती है जिसमें जो है वो लोग, सोसाइटी जो है बेसिकली लोगों को कैटेगराइज करती है on the basis of wealth, on the basis of power, on the basis of status. अच्छा जी, relatively fixed hierarchical arrangement in society by which groups have different access to resources, power and perceived social worth. जिस तरीके से एग्जांपल दी हुई यहाँ पर social stratification की, किस तरीके से हायरार्की में अरेंज किया जाता है। सपोज कीजिए कि एक टीम है, एक फुटबॉल की टीम है, ठीक है, तो जो उस फुटबॉल का ओनर है, ठीक है, तो उसके पास क्या रिसोर्स है, उसके पास बेसिकली कंट्रोल होता है रिसोर्स ऑफ द टीम का, ठीक है, यानी वो जो है वो ओनर है तो उसके पास पूरी टीम का जो है वो कंट्रोल होगा रिसोर्स ऑफ द टीम। उसके बाद प्लेयर्स आते हैं, प्लेयर्स जो है वो सैलरी अर्न करते हैं, हाई सैलरी अर्न करते हैं, लेकिन उनके पास कंट्रोल नहीं होता टीम का, क्योंकि हर बंदे का अलग अलग, मैंने आपको बताया, हर बंदे को अलग अलग अरेंजमेंट में डाला जाता है। कोई भी बंदा जो है वो एक एक ऑर्डर से दूसरे ऑर्डर में जो है वो नहीं होता। एक रिलेटिवली फिक्स्ड हायरार्की अरेंजमेंट होती है जो कि सोसाइटी वाले जो है उनको देते हैं और लोगों को उस पर्टिकुलर ग्रुप में जो है वो डिवाइड करते हैं, उस पर्टिकुलर ग्रुप में जो है वो बांटते हैं। और डिफरेंट मैंने आपको बताया कि वेल्थ के ऊपर डिपेंड करता है, जिस तरीके से ओनर है उनके पास बहुत पैसा है तो उनके पास रिसोर्स है, इस तरीके से लोग जो है वो ज़्यादा सैलरी अर्न करते हैं, ठीक है, लेकिन उनके पास रिसोर्स नहीं है टीम को कंट्रोल करने का, उनके पास सिर्फ और सिर्फ आ, खेलने का जो है उनके पास है, बेसिकली वो परफॉर्म कर सकते हैं। स्पॉन्सर्ड जो होते हैं वो बेसिकली प्रोवाइड करते हैं रिसोर्स, क्या क्योंकि कंट्रोल करता है ओनर, लेकिन प्रोवाइड करने वाले होते हैं स्पॉन्सर्स। आपको पता है ओनर और स्पॉन्सर्स मिल के जो है वो एक फ्रेंचाइज टीम बनाते हैं। देन जो फैंस होते हैं उनका अलग जो है वो उनकी कैटेगरी होती है और वो प्रोवाइड करते हैं रेवेन्यू, क्योंकि वो आएंगे मैच देखेंगे तो वो पैसा देंगे, ठीक है। तो social stratification आ, मैं यहाँ ये नहीं कह सकता कि फैंस जो हैं वो कंट्रोल कर सकते हैं टीम को या स्पॉन्सर्स जो हैं वो हाई सैलरी अर्न कर सकते हैं, क्योंकि आप देखें कि प्लेयर का मकाम अलग है, ओनर का मकाम अलग है, स्पॉन्सर का मकाम अलग है, फैंस का मकाम अलग है। तो सबको एक social stratification के अंदर, सोशल हायरार्की में जो है ना उनको जो है अरेंज कर दिया गया है कि इस बंदे का ये काम है तो इसकी पोजीशन ये है, इस बंदे का ये काम है तो इसकी पोजीशन ये है। उसके बाद हम बात करते हैं जी social stratification पे ही चल रहा है अभी हम, थोड़ा क्योंकि समझने में थोड़ा डिफिकल्ट होता है तो इस तरीके से मैं आपको एग्जांपल के थ्रू समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो दोबारा से social stratification is a term used in the social sciences to describe the relative social position of persons in a given social group, category, geographical region और अदर सोशल यूनिट। अब डिपेंड करता है कि आप जियोग्राफिकल रीजन की बात कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर रीजन के तहत आप लोगों को स्ट्रेटिफाइड कर रहे हैं, लोगों को आप डिवाइड कर रहे हैं हायरार्की, या आप एक छोटी सोशल यूनिट के अंदर कर रहे हैं, या आप एक सोशल ग्रुप बना रहे हैं जिसके अंदर जो है वो आप कैटेगरी बना रहे हैं, या आप सोशल पोजीशन में जो है वो लोगों को डिवाइड कर रहे हैं। तो बेसिकली जो सोशल पोजीशन होती है लोगों की, उसके अंदर जो है वो हम जो है एक एक ग्रुप समझ लें, दस बंदों का एक ग्रुप है, तो हम उन दस में से किसी लेट से हमारे पास टोटल सौ बंदे हैं, ठीक है ना, तो हम क्या करेंगे, दस दस का हमने ग्रुप बना दिया, उन दस में से हम डिसाइड करेंगे कि इस बंदे का इस पर्टिकुलर ग्रुप में क्या रोल है, ठीक है ना, उसकी पोजीशन क्या है इस पर्टिकुलर ग्रुप में। तो उस दस में से एक बंदे को हमने एक पोजीशन दे दी, दूसरे को दूसरी पोजीशन, तीसरे को तीसरी पोजीशन, तो उन दस बंदों को जो एक पर्टिकुलर ग्रुप हमने बनाया है उसके अंदर हर बंदे का अपना एक सोशल पोजीशन होगी और उस सोशल ग्रुप के अंदर वो आएगा, ठीक है ना। तो इस तरह से भाई हर बंदे की जो सोशल पोजीशन होती है ना एक पर्टिकुलर सोशल ग्रुप में, वो डिफरेंट होती है, ठीक है जी। तो ये आपके सामने मैंने social stratification बताया। अब इसके चार बेसिक प्रिंसिपल्स होते हैं, ठीक है ना, social stratification के चार बेसिक प्रिंसिपल्स होते हैं। अब हम इसको देखते हैं जी। सबसे पहले है जी social stratification is a trait of society, not simply a reflection of individual differences. जो social stratification है वो बेसिकली एक ट्रेट है सोसाइटी का, ठीक है, ना कि कोई एक रिफ्लेक्शन है कि इंडिविजुअल अगर किसी में इतना डिफरेंस है तो इसमें इतना डिफरेंस है। तो social stratification जो है वो एक ट्रेट दिया जाता है सोसाइटी की तरफ से, ठीक है ना, ना कि इंडिविजुअल के डिफरेंस पे हम जो है उसको कहते हैं कि इस डिफरेंस निकालते हैं आपस में, या कोई आ, हम कहते हैं कि इस बंदे को हम अलग करते हैं दूसरे बंदे से on the basis of individual differences. हम जो है वो जो सोसाइटी के ट्रेड्स होते हैं उस पर जो है वो आ, हम जो है बेसिकली उसको जो है डिफ्रेंशिएट करते हैं इंडिविजुअल डिफरेंसेस को। बेसिकली जो डिफरेंट खसूसियात होती हैं लोगों के अंदर, हम जो है बेसिकली उसी बिना पर जो है ना वो लोगों को जो है वो सोशल स्ट्रेटिफाइड करते हैं। अच्छा भाई, दूसरा ये है कि जी social stratification जो है वो carries over from generation to generation. जो social stratification है वो जनरेशन टू जनरेशन से जो है वो चलता आ रहा है। अच्छा, तीसरा है social stratification is universal but variable. Social stratification जो है वो यूनिवर्सल है, मतलब तकरीबन हर जगह ही जो है ना एक पर्टिकुलर सोशल पोजीशन दी जाती है लोगों को उस और उनको शामिल किया जाता है एक पर्टिकुलर सोशल ग्रुप के अंदर, ठीक है। ये फिक्स नहीं होता, ज़रूरी नहीं है कि अगर एक कंट्री में आपको जो है वो एक, एक कंट्री में एक सोशल पोजीशन आपको दी जा रही है तो आप, आपको दूसरे कंट्री में भी वही सोशल पोजीशन दी जाएगी। डिफरेंट डिफरेंट जगह पे कल्चर पे डिपेंड करता है और दूसरी जगह दूसरी चीज़ों पे डिपेंड करता है, रिलीजियस फैक्टर भी आ जाता है इसके अंदर, क्लासेस वगैरह होती हैं बहुत सारी, तो जी फिक्स नहीं होता, कहीं पे वेरिएबल होता है, हर जगह चेंज होता है, ठीक है जी। उसके बाद social stratification involves not just inequality but beliefs as well. Social stratification में आपको आ, पता चले तो मैं आपको बताऊं कि इक्वालिटी नहीं होती, social stratification में इनइक्वालिटी होती है। मतलब ये है कि अगर कोई जेनिटर है, मतलब कोई अगर क्या साफ़ करने वाला है, मतलब कोई कचरा वगैरह साफ़ करने वाला है, ठीक है, आउटडोर जो काम करता है, जेनिटर बोलता है उसको बेसिकली, अगर वो बंदा है आ, कचरा वगैरह साफ़ करने वाला या कोई दूसरे आ, काम करने वाला, और एक आपके पास है डॉक्टर, ठीक है ना, या फिजिशियन बोल सकते हैं उसको, तो दोनों का रोल अलग अलग है, ठीक है ना, दोनों आपस में इक्वल नहीं होंगे, तो एक इनइक्वालिटी जो है वो बेसिकली यहाँ पर है, ठीक है ना। उसका रोल जो वो काम कर रहा है जेनिटर और एक फिजिशियन जो काम कर रहा है उसका बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट जो है वो रोल है, आप दोनों को इक्वल नहीं कर सकते हैं। तो बेसिकली जो है वो social stratification के अंदर जो है ना एक थ्योरी है, वो मैं अपलोड करूँगा, ठीक है, वो उसके अंदर सारी चीज़ें सारी इनइक्वालिटी के हवाले से मौजूद है, ठीक है। तो हम जो है नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। आप अगर आपको जानना हो उस थ्योरी के बारे में तो आप हमारी वीडियो देख सकते हैं।
तो जनाब ये थी आज की वीडियो social stratification से रिलेटेड। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आई है तो हमारे चैनल Knowledge Topper को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को भी ज़रूर लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियोज़ में जो हमारे पास social stratification से रिलेटेड थ्योरीज हैं उनको कवर करेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अल्लाह हाफ़िज़।